नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा Missionaries of Charity के FCRA Renewal को रिजेक्ट किए जाने के बारे में। FCRA क्या होता है, Missionaries of Charity क्या है और ये Renewal क्यों रिजेक्ट किया गया है, इन्हीं सब पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे आज इस lecture में। तो न्यूज़ ये है कि 25 दिसंबर को Missionaries of Charity, जो कि mother teresa के द्वारा स्थापित किया गया संगठन है, उसका foreign contribution regulation act registration refuse कर दिया। गृह मंत्रालय ने मना कर दिया कि उसको हम रिन्यू अगले साल के लिए नहीं कर सकते क्योंकि आप कुछ एलिजिबिलिटी कंडीशंस को पूरी नहीं कर पा रहे हैं। तो आगे बढ़े, डिटेल में इसकी चर्चा करें उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। आपको इस lecture का पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, Pathfinder के टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा। इन दोनों चैनल्स को जरूर सब्सक्राइब करें अगर आपको हमारे लेक्चर्स की अपडेट चाहिए। चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको सारे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। आज और कल रात 8 बजे Unacademy ऐप पर आपको मेरी दो special classes which are free for everyone ये देखने को मिलेंगी। एनसीईआरटी पॉलिटी के एमसीक्यूज जो मैं कर रहा हूँ दिसंबर के महीने में, उन्हीं को हम कंटिन्यू करेंगे। काफी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं, प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं, बहुत ही टफ पॉलिटी क्वेश्चंस, उनको हम यहाँ डिस्कस करेंगे। और मेरा पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री का कोर्स शुरू हो रहा है प्लस प्लेटफॉर्म पे 29 दिसंबर से, so you can join that. अब Missionaries of Charity क्या है, सबसे पहले ये जान लेते हैं। Missionaries of Charity की शुरुआत करी गई थी सन 1950 में कैलकाटा सिटी में, तब उसका नाम कैलकाटा हुआ करता था, mother teresa के द्वारा। तो mother teresa ने यह संगठन शुरू किया था गरीबों की मदद करने के लिए, जो लाचार हैं, कई कोढ़ से पीड़ित हैं, जिनको कोई हाथ भी नहीं लगाना चाहता, ऐसे लोगों की सेवा करने के लिए उन्होंने ये संगठन की शुरुआत करी थी। सो 1950 में एक देश में एक शहर में शुरू हुआ ये संगठन आज के समय लगभग 130 देशों से भी ज़्यादा में काम कर रहा है और इसमें कई हज़ारों Missionaries of Charity की सिस्टर्स जुड़ी हुई हैं। आप अक्सर इन्हें इस प्रकार की व्हाइट और ब्लू बॉर्डर की साड़ी में देख सकते हैं, ये इनका एक टिपिकल ड्रेस होता है। और ज़्यादातर शहरों में आप देखेंगे कि Missionaries of Charity के होम होंगे, वहां पर गरीबों को लाया जाता है जिनको कोई नहीं केयर करना चाहता, उनके लिए केयर करी जाती है। mother teresa को अपने इस सेवा कार्य के लिए 1979 में नोबेल शांति पुरस्कार से भी नवाजा गया था और 5 सितंबर 1997 को उनकी मृत्यु हो गई। उसके बाद ये संगठन उनके जो अनुयायी थे वो चला रहे हैं। सितंबर 2016 में mother teresa को ऑफिशियली क्रिश्चियन कैथोलिक चर्च ने एक संत की उपाधि दे दी। So that is why she is now Saint Teresa. लेकिन अब ये बात भी बिल्कुल तय है कि Missionaries of Charity पर पहले भी कई बार ये आरोप लगते रहे हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट के या फिर विदेशों से डोनेशंस एटसेट्रा किस प्रकार से आ रहे हैं, किस तरह के लोगों से डोनेशंस लिए जा रहे हैं, इसको लेकर काफ़ी कंट्रोवर्सी पहले भी हो चुकी है। तो अभी रिसेंट कंट्रोवर्सी जो हुई है वो हुई है FCRA को लेकर। देखिए, भारत सरकार ने एक कानून बनाया था 2010 में, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। 2010 में यह कानून आया था। नाम से ही आपको स्पष्ट हो जाएगा कि विदेशों से आने वाला कोई भी आपको डोनेशन या फिर एड जो आपके संगठन के लिए आप ले रहे हैं उसको सरकार रेगुलेट करना चाहती है, उस पर कुछ कंट्रोल लाना चाहती है। और ये पैसा किसी के लिए भी हो सकता है, it is not just for charity organisations. आप चाहे हॉस्पिटल चला रहे हो, स्कूल चला रहे हो, कोई बिजनेस चला रहे हैं, किसी भी प्रकार का अगर आपको विदेशी सहायता प्राप्त होती है, मतलब ये बिजनेस ट्रांजैक्शन से रिलेटेड नहीं है, but it is like a help. अगर आप किसी से पैसा लेते हैं, डोनेशन लेते हैं विदेश से, तो उसको सरकार रेगुलेट करना चाहती है।
तो कोई भी विदेशों से अगर पैसा आता है तो आपको सरकार को बताना जरूरी है, चाहे आप वो इंडिविजुअल हो, चाहे वो कंपनी हो या कोई भी एसोसिएशन, संगठन, NGO, it could be anything. आपको वो पैसा सरकार को बताना है, डिक्लेयर करना जरूरी है। और अगर सरकार उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाना चाहे तो फिर रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है। किस आधार पर? अगर सरकार को लगता है कि आपका जो पैसा आ रहा है वो देश हित में काम नहीं आ रहा है, it is going against national interest, देश के हितों के अगेंस्ट जाकर आप वो पैसे का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उस पैसे को रोका जा सकता है। It could be prohibited for acceptance of that money. ये कानून जब लाया गया था 2010 में, उस समय काफ़ी चर्चा चल रही थी कि देश के कई एनजीओज हैं वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को रोकना चाह रहे हैं, उनके खिलाफ प्रदर्शन करते हैं। और उस समय 2013-14 की बात है, आईबी ने एक रिपोर्ट भी दी थी सरकार को कि एनजीओज जो हैं उनका स्टांस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को रोक रहा है, उनके विकास को रोक रहा है। 2014 में आईबी की एक और रिपोर्ट आई थी जिसमें स्पेसिफिकली ग्रीन पीस नाम के एनजीओ को हाईलाइट किया गया था और ये कहा गया था कि देश की आर्थिक सुरक्षा को नुकसान पहुंच रहा है, देश की आर्थिक सुरक्षा को खतरा है जो ग्रीन पीस की फंडिंग्स आती हैं उनके माध्यम से, क्योंकि वो ज़्यादातर देश के पावर प्रोजेक्ट्स के खिलाफ प्रदर्शन करते हैं जहां से भी ग्रीन पीस को फंडिंग मिलती है, जिन भी संगठनों को वो फंड कर रहे हैं। तो ग्रीन पीस आपको नाम से ही पता है, it is an environmental activism group. तो इन्होंने उस समय 2010 से 14 के बीच में काफ़ी सारे देश के थर्मल न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के खिलाफ और एल्यूमिनियम कोल माइनिंग ऑपरेशंस के खिलाफ प्रदर्शन किया था। तो लोकसभा ने 2010 में यूपीए गवर्नमेंट के समय FCRA को पास किया और FCRA के अंदर रिसेंटली 2020 में कुछ अमेंडमेंट्स भी किए गए हैं। ये अमेंडमेंट मोस्टली इसलिए थे ताकि और ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी लाई जाए। तो सिंपल से अमेंडमेंट थे जैसे कि आधार नंबर देना ज़रूरी है जो भी एनजीओ चला रहा है उस व्यक्ति को, और सरकार चाहे तो किसी भी संगठन पर एक इंक्वायरी बिठा सकती है अगर उसे लगता है कि कहीं पर भी फॉरेन फंड्स का गलत इस्तेमाल हो रहा है तो। अब FCRA काम कैसे करता है? देखिए, अगर कोई भी संगठन विदेशों से पैसा लेना चाहता है तो उसे गृह मंत्रालय के पास जाकर एक एप्लीकेशन सबमिट करनी होती है कि ये हमारा ऑर्गेनाइजेशन है, ये काम करते हैं हम, ये हमारे बैंक अकाउंट्स हैं, उनकी डिटेल्स हैं और इसमें पैसा आएगा विदेशों से, यहाँ यहाँ से पैसा आने वाला है, उसकी पूरी डिटेल्स आपको डिस्क्लोज करनी पड़ती हैं। अब ये सारी डिटेल्स में अगर कुछ गड़बड़ है तो कई संगठनों को Renewal नहीं मिलता, हर साल ये Renewal लेना पड़ता है। और ऐसा नहीं है कि केवल धार्मिक संगठनों का Renewal रिजेक्ट हुआ है, कई सरकारी कॉलेजेस का भी Renewal रिजेक्ट हो चुका है, जैसे कि आईआईटी कानपुर और जेएनयू का जो FCRA Renewal है वो इस वक्त नहीं दिया गया है उन्हें। ये टॉप नेशनल एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं और आपको पता ही होगा कि इन कॉलेजेस के एलुमनाई जो देश विदेश में रह रहे हैं वो काफ़ी बार पैसा भेजते हैं अपनी यूनिवर्सिटी को हेल्प करने के लिए, इनके एलुमनाई नेटवर्क काफ़ी स्ट्रांग होते हैं। तो ये अभी विदेशों से पैसा नहीं ले सकते, खास करके आईआईटी जैसे कॉलेजेस के लिए तो ये बहुत बड़ा इशू है, उनमें कई सारे फंडिंग से ही रिसर्च वगैरह चलते हैं जो एलुमनाई के द्वारा फंडिंग आती है। तो यहाँ पर केवल रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन नहीं, बल्कि मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ सरकारी संगठन, सरकारी कॉलेजेस तक के Renewal को रिजेक्ट किया गया है। लेकिन ये बात भी कहीं ना कहीं सही है कि बहुत सारे क्रिश्चियन मिशनरी ऑर्गेनाइजेशंस के FCRA Renewal को रोका गया है। अभी चार साल पहले कंपैशन इंटरनेशनल नाम का एक संगठन है, उसके FCRA Renewal को रोक दिया गया था, तो उसको लेकर भी काफ़ी हल्ला मचा था क्योंकि कंपैशन इंटरनेशनल बड़ा एनजीओ है, देश के दुनिया के कई देशों में वो काम करता है और उस समय कई फॉरेन कंट्रीज ने भारत की आलोचना भी करी थी। और 2017 में ह्यूमन राइट्स काउंसिल में यूएस और जर्मनी ने भारत की आलोचना करी थी ऑफिशियली कि भारत के जो ये नए फंडिंग नॉर्म्स हैं FCRA के, these are not good, these are stopping foreign aid जो ह्यूमन charity वर्क के लिए जा रही है। अब देखिए दुनिया के कई देशों में ऐसे कानून है, केवल भारत इकलौता देश नहीं है जो विदेशों से आने वाले पैसे को रेगुलेट करना चाहता है। इनफैक्ट हमने तो हमारा कानून ही है वो काफ़ी हद तक यूएस से ही इंस्पायर होकर बनाया था। तो यूएस में एक ऐसा कानून है foreign agents registration act FARA। हालांकि यूएस का जो FARA है उसमें एनजीओज के लिए जो charity वर्क करते हैं उन पर रिस्ट्रिक्शंस काफ़ी कम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि foreign funding of US NGO में तो यूएस साफ तौर पर कहता है कि हम कोई लिमिट या रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाते हैं फॉरेन फंडिंग पर, लेकिन आप आतंकवादी संगठनों से पैसा मत लीजिए। बस एक ही रिस्ट्रिक्शन है उनका कि टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से फंडिंग नहीं आनी चाहिए या फिर पॉलिटिकल कैंडिडेट्स वगैरह से फंडिंग जो चुनाव के लिए आती है वो सब नहीं होना चाहिए। उसके अलावा charity वर्क के लिए कोई फंडिंग का रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो यूएस का जो FCRA है वो भारत के FCRA से थोड़ा सा ज़्यादा ढील देता है। It is a little bit less strict than the Indian version of the act. तो देखिए भारत की अलग परेशानियां हैं, भारत में अलग प्रॉब्लम्स हैं, तो यहाँ का कानून थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। अब भारत में इस कानून को लेकर अभी रिसेंटली चर्चा क्यों हो रही है, क्योंकि Missionaries of Charity जो कि एक बहुत बड़ा संगठन है, it's a huge NGO, Bharat में भी इसकी कई ब्रांचेज है, ऑलमोस्ट हर बड़े शहर में आपको Missionaries of Charity का संगठन देखने को मिल जाएगा। तो इसने ये कहा कि हमारा FCRA Renewal सरकार ने या Home Ministry ने अप्रूव नहीं किया है, तो नए साल के लिए जो 1 जनवरी से उनका Renewal होना था that has been stopped. और इसको लेकर कई पॉलिटिशियंस ने भी ये मुद्दा उठाया। वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने भी ये ट्वीट करके कहा कि 22,000 पेशेंट्स और एम्प्लॉयज़ को कोई बेनिफिट्स नहीं मिल रहे हैं, फूड मेडिसिन सब रुक जाएगा और उनके बैंक अकाउंट फ्रोज कर दिए हैं। हालांकि ये न्यूज़ गलत थी, बैंक अकाउंट्स फ्रीज नहीं किए हैं। खुद Missionaries of Charity ने बाद में एक स्टेटमेंट जारी करके ये कहा कि हमारे बैंक अकाउंट्स किसी ने नहीं फ्रीज किए हैं। बैंक अकाउंट फ्रीज करना एक बहुत बड़ा स्टेप होता है। बैंक अकाउंट हमने खुद ने ट्रांजैक्शन सभी रोक दिए हैं, क्योंकि क्योंकि अगर आपके पास FCRA का अप्रूवल नहीं है, सर्टिफिकेट नहीं है और उस समय में कोई फॉरेन से आपके पास पैसा आ जाता है आपके बैंक अकाउंट में, तो ऐसे में वो इलीगल होगा या फिर उसमें आगे चलकर प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो इन्होंने अपने ही स्तर पर टू टेक प्रिकॉशंस अपने बैंक अकाउंट्स में ट्रांजैक्शंस को अभी के लिए रोक दिया है, ऐसा Missionaries of Charity ने खुद 27 तारीख को ये स्टेटमेंट जारी करके बात कही है। दूसरी ओर Home Ministry ने भी एक प्रेस रिलीज जारी करके ये कहा कि Missionaries of Charity के कुछ एलिजिबिलिटी कंडीशंस पूरे नहीं हो रहे थे, इसीलिए उनका FCRA के तहत जो रेगुलेशन, जो Renewal है वो रोका गया है। Definitely it has not been approved, but उसके अंदर क्या प्रॉब्लम है वो Home Ministry नहीं बताती क्योंकि वो एक सेंसिटिव मैटर है, तो उसके बारे में डिस्क्लोज नहीं किया गया है और ना ही Missionaries of Charity की तरफ से उस पर कोई स्टेटमेंट जारी हुआ है। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने भी अपनी तरफ से कल ये स्पष्ट कर दिया कि हमने कोई bank account Missionaries of Charity का फ्रीज नहीं किया है। तो ये था पूरा मुद्दा, और अगर आपको ये lecture अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में अपना फीडबैक दें।
आप इस टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो मुझसे और Unacademy के अन्य एजुकेटर से लाइव पढ़ सकते हैं हमारे प्लेटफॉर्म पर। यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है। आइकॉनिक में आपको एडेड बेनिफिट मिलता है that you get one on one mentorship. तो इन दो सभी सब्सक्रिप्शंस में आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। और याद रखिए कि यहाँ पर जो प्राइसेस आपको नजर आ रही हैं, these are the E M I prices. तो आपको हर महीने थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ अगर स्पेंड करने हैं तो वन ईयर का सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा। So it's a very small amount अगर आप क्वालिटी एजुकेशन चाहते हैं तो। ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है और जीएस और ऑप्शनल का कंबाइंड सब्सक्रिप्शन जिसमें आपको टेस्ट सीरीज, नोट्स सब कुछ मिल जाएगा। By the way you get test series and notes free of cost in all one year plus subscription. तो ये आपको इस स्पेशल प्राइस पर अवेलेबल होगा ओनली फॉर टुडे। और यहाँ पर यूपीएससी के हर वेडनेसडे को नए बैचेस बनते हैं, so you can join these new batches जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं। एक नया अनाउंसमेंट आने वाला है, उसका इंतजार कीजिए। इकतीस तारीख को हम काफ़ी स्पेशल न्यूज़ आपके लिए लेकर आ रहे हैं। ईएमआई पर भी आप ये सभी कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। उसके लिए इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक में क्लिक करें और वहाँ से आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा। हमारी फ्री टेस्ट सीरीज है, उनका फायदा उठाइए। कोई भी फ्री कंटेंट अनलॉक करने के लिए महिपाल कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। Unacademy Combat एक लाइव टेस्ट होता है। इस मॉक टेस्ट में हिस्सा लेकर अच्छी रैंक लाकर आप ये सब्सक्रिप्शन को फ्री में अवेल कर सकते हैं। You can get a scholarship if you get a good rank in combat. Thank you very much for watching this. Have a great day.